Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. So last lecture में हमने CLASS 10 ICSE PHYSICS का जो चैप्टर नंबर 11 है जिसका नाम है CALORIMETRY, उसके पार्ट बी की थ्योरी हमने स्टार्ट कर ली थी। आज के लेक्चर के अंदर हम उसका जो अगला टॉपिक है उसको डिस्कस करने वाले हैं। और हाँ, ऊपर जितने भी आपको चैनल्स लिखे हुए हैं और जो पेजेस दिखाए गए हैं उनके लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। आज जो टॉपिक हमें डिस्कस करना है उसका नाम है VAPORISATION और BOILING। देखिए, जब हम बात करते हैं VAPORISATION की तो उसका मतलब होता है कि आपका जो लिक्विड है वो गैस में कन्वर्ट हो रहा है। बट फिर से वही इंपॉर्टेंट बात कि आपका जो टेम्परेचर है वो हमेशा कांस्टेंट होता है। प्लीज हमेशा याद रखें कि जब कभी भी आपका फेस चेंज होता है, मतलब जब सॉलिड से लिक्विड या लिक्विड से गैस वो कन्वर्ट हो रहा होता है, उस पर्टिकुलर मोमेंट में जो टेम्परेचर है वो हमेशा आपका कांस्टेंट होता है और इसी चेंज को VAPORISATION का नाम कहा गया है जब वो आपका लिक्विड से गैस हो रहा है। अब मैंने बात कहा आपको कि, कि, अ, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे ही ऐसा होता है, तो उस पर्टिकुलर टेम्परेचर का नाम है the boiling point of that particular liquid. अब जैसे कि पानी की अगर बात करो तो हम सबको ही पता है कि जो पानी है वो आपका बॉयल होता है एट 100 डिग्री सेल्सियस एंड वो 100 डिग्री सेल्सियस उसका जो टेम्परेचर है वो मेंटेन रहता है और उसी टेम्परेचर पर ही आपका जो वाटर है वो वेपर में कन्वर्ट होता रहता है। अब इसके रिवर्स को कहा जाता है कंडेंसेशन, सो या फिर लिक्विफिकेशन भी कहा जाता है आपका। देखिए सिंपल सी बात है, जब आपका लिक्विड गैस में कन्वर्ट हो रहा है तो अब हम उसको कहते हैं VAPORISATION, और वो पर्टिकुलर टेम्परेचर जिस पे ऐसा होता है उसको BOILING पॉइंट ऑफ लिक्विड कहा जाता है। उसका जो रिवर्स है उसको कहा जाता है कंडेंसेशन या लिक्विफिकेशन। अब ना एक बात हमेशा आप याद रखना कि अगर मैं आइडियल केस के बारे में बात कर रहा हूं, अगर एक प्योर सब्सटेंस की बात कर रहा हूं, तो जितनी अमाउंट ऑफ हीट लेकर आपका पानी स्टीम में कन्वर्ट होता है उतनी ही अमाउंट ऑफ हीट को उसको रिजेक्ट करना पड़ेगा जब वो स्टीम से दोबारा वाटर बन रहा है। तो हमेशा याद रखें कि अगर हमारे पास एक प्योर सब्सटेंस है तो उस कंडीशन में जितनी अमाउंट ऑफ हीट लगती है वाटर को स्टीम बनने में, उतना ही, अ, अमाउंट ऑफ हीट उसको रिजेक्ट करनी पड़ेगी जब वो स्टीम से वाटर बनेगा। एक और इंपॉर्टेंट बात, कईयों को ये लगता है कि, अ, जब हमारा टेम्परेचर जैसे मान लो वाटर का 100 डिग्री सेल्सियस है, जब वहां पे पहुंच जाता है ना तो वो हीट को गेन करना बंद कर देता है, लेकिन वो गलत है। देखिए जब आपका 100 डिग्री सेल्सियस पे, अ, पानी पहुंच जाता है उसके बाद जो वह अमाउंट ऑफ हीट ले रहा है ना, वो उस हीट का इस्तेमाल करता है अपने स्टेट को चेंज करने के लिए। जैसे कि वाटर से स्टीम बनना है तो जो अमाउंट ऑफ हीट अब 100 डिग्री सेल्सियस के बाद वो लेगा वो सिर्फ अपने स्टेट को चेंज करने के लिए यूज करेगा, और इस हीट को लेटेंट हीट कहा जाता है, जो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में अच्छे से स्टडी करेंगे। आज हम बात कर रहे हैं VAPORISATION की, तो बस हम आज उतनी ही बात करते हैं।
फिर हमारे पास आता है हीटिंग कर्व ऑफ वाटर। तो अगर आपको याद हो हमने आइस का भी एक हीटिंग कर्व बनाया था लास्ट लेक्चर के अंदर, तो आज हम करेंगे हीटिंग कर्व ऑफ वाटर। देखिए इसमें होता क्या है, थोड़ा आप भी बात समझने की कोशिश करो कि पहली बात हीटिंग कर्व का मतलब होता है you have to make a graph between temperature and time. बस पहली बात तो ये रखो। और टेम्परेचर लिया है डिग्री सेल्सियस में, टाइम जो लिया है वो मैंने सेकंड्स में लिया हुआ है। दूसरी सबसे बड़ी बात है कि अगर मैं इस कर्व को ध्यान से देखूं तो मुझे क्या दिखता है कि इनिशियली मेरा जो पानी था या मेरा लिक्विड था वो 20 डिग्री सेल्सियस पे था, जो कि मान लेते हैं कि मेरा एक रूम टेम्परेचर है। फिर मैंने उसको हीट प्रोवाइड करनी शुरू कर दी। अब मैंने जो हीट प्रोवाइड शुरू करी तो उससे उसका धीरे-धीरे टेम्परेचर जो है वो राइज किया, और जहां मैं ग्राफ देख रहा हूं वहां से दिख रहा है कि 30 सेकंड्स के अंदर उसका टेम्परेचर 20 से 100 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाता है। लेकिन उसके बाद आप देखिए कि आपकी एक स्ट्रेट लाइन है। अब ये स्ट्रेट लाइन क्या बता रही है आपको? ये स्ट्रेट लाइन ये बता रही है कि आपका पहली बात तो टेम्परेचर कांस्टेंट है, ठीक है, कि इसके बाद इसका टेम्परेचर राइज नहीं कर रहा। तो ये वो पॉइंट है जिस पॉइंट पे आपका लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब BOILING प्रोसेस टेक प्लेस करना शुरू हो गया है। और ये ये भी बताता है कि इसके बाद की जो हीट है वो सिर्फ काम आ रही है आपके स्टेट को चेंज करने के लिए। इनिशियली क्या था कि ए से बी तक जो अमाउंट ऑफ हीट हम सब्सटेंस को दे रहे थे उससे उसका टेम्परेचर राइज हो रहा था। जैसे वो बी पे पहुंचा उसके बाद अब जो हम अमाउंट ऑफ हीट उसको दे रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ उसके स्टेट को चेंज कर रहा है। तो प्लीज आपने ये बात हमेशा याद रखनी है, ठीक है। सो ए से बी क्या हो रहा है, उसका टेम्परेचर राइज हो रहा है, और बी सी क्या है, BOILING प्रोसेस को रिप्रेजेंट आपका कर रहा है, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं। फिर हमारे पास आता है the change in volume of BOILING। देखिए, अ, अगर आपको याद होगा हमने, अ, कूलिंग के टाइम पे, कूलिंग नहीं मतलब जो सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा था, तो उसके टाइम पे आपको बताया था कि कैसे आइस जो है वो एक अलग तरह का बिहेवियर शो करता है। लेकिन BOILING प्रोसेस के टाइम पे जितने भी लिक्विड्स होते हैं वो सारे के सारे आपके एक्सपैंड करते हैं। तो ये बात याद रखना कि all liquid expand on BOILING। जैसे बड़ा अच्छा एक एग्जांपल भी दिया हुआ है, कहते हैं कि अगर मैं मान लीजिए 1 सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम का पानी ले लेता हूं 100 डिग्री सेल्सियस पे, और जब वो पूरा का पूरा स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा ना, तो वो आपका 1760 सेंटीमीटर क्यूब उसका वॉल्यूम हो जाएगा। देखिए कितना आपका जो वॉल्यूम है वो 1760 टाइम्स ज्यादा हो जाता है आपका, ठीक है। जब आपका 1 सेंटीमीटर क्यूब पानी था वो कन्वर्ट हो गया स्टीम के अंदर, देखिए कितना उसमें एक्सपेंशन आ गई। अब नेक्स्ट हमारे पास आता है कि effect of pressure on the BOILING point. ये बात बिल्कुल सही है कि प्रेशर बढ़ाने से BOILING पॉइंट बढ़ता है और प्रेशर कम करने से आपका जो BOILING पॉइंट है वो कम होता है। लेकिन कई लोग ना एक्चुअली ये नहीं समझ पाते कि BOILING पॉइंट बढ़ना और कम होना इसका मतलब क्या है। मैं आपको अच्छे से समझाता हूं कि इसका मतलब क्या होता है। तो देखिए ये है आपका सबसे पहला एग्जाम्पल।
इस एग्जाम्पल में क्या किया हुआ है, एक प्रेशर कुकर लिया हुआ है और आपको पता ही है प्रेशर कुकर का मतलब ही है प्रेशर को क्रिएट करना इनसाइड द कुकर. वो क्या करता है कि अंदर की स्टीम को बाहर नहीं जाने देता, जिसकी वजह से अंदर का जो प्रेशर है वो, ये देखो कितना अच्छा फैक्ट बताया हुआ है, वो 1.75 टाइम्स ज्यादा हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के। अब इससे होता क्या है, इससे ये होता है कि जो पानी आपका बॉईल होता था 100 डिग्री सेल्सियस पे, वो अब आपका बॉईल होगा 120 से 125 डिग्री सेल्सियस पे। तो आपने पहली बात यह देखी कि अगर मैंने प्रेशर को बढ़ाया तो BOILING पॉइंट आपका पानी का ही 100 डिग्री सेल्सियस से बढ़कर 120 या 125 डिग्री सेल्सियस हो गया। अब आप सोचेंगे सर इसका फायदा क्या है? देखो इसका बहुत ज्यादा फायदा है। मैं मेरी बात समझने की कोशिश करना यहाँ पे हो क्या रहा है। देखिए सबसे पहले क्या होता है कि आपका ना मान लेते हैं कि इनिशियली 20 डिग्री सेल्सियस पे आपका पानी है, ठीक है। अब उसके बाद वो उसका टेम्परेचर राइज हुआ और 100 डिग्री सेल्सियस के बाद जाके उसका टेम्परेचर क्या होता है, कांस्टेंट हो जाता है। देखो यही हमने पढ़ा अभी तक, क्योंकि उसके बाद क्या होता है कि आपका लिक्विड गैस में कन्वर्ट हो जाता है। अब जो अमाउंट ऑफ हीट दी गई है उसको 20 से 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुँचने के लिए, ये वही अमाउंट ऑफ हीट है जो यूज करेगा इसका कंटेंट। जैसे कि अगर मैंने फूड इसमें कोई डाला है तो वो पकने के लिए जो अमाउंट ऑफ हीट उसको चाहिए होती है ना, वो 20 से 100 डिग्री सेल्सियस के बीच वाली जो अमाउंट ऑफ हीट ये एब्जॉर्ब करता है, ये एक्चुअली उसका इस्तेमाल करता है, क्योंकि 100 डिग्री सेल्सियस के बाद वाली हीट का इस्तेमाल तो वो सिर्फ अपने स्टेट को कन्वर्ट करने के लिए करेगा। समझ गए? तो याद रखना कि 20 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस के बीच में जो इसने अमाउंट ऑफ हीट एब्जॉर्ब करी है, ये वही हीट है जो आपके फूड को कुक करता है। अब होता यह है कि अगर मैं प्रेशर इंक्रीज कर दूं तो इंस्टेड ऑफ 100 डिग्री सेल्सियस अब वो जाएगा 120 तक, और 120 के बाद जाके अपने स्टेट को चेंज करेगा। तो 100 से 120 तक, मतलब 20 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर को चेंज लाने के लिए जो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ हीट का ये इस्तेमाल करेगा, वो मेरे फूड को और ज्यादा अच्छे से कुक नहीं कर देगा। समझ रहे हो ना मेरी बात कि इनिशियल स्टेज में क्या था कि 20 से 100 के बीच वाले हीट को ये यूज कर रहा है कंटेंट अपने आप को पकाने के लिए, लेकिन अब वो यूज करेगा 20 से 120 के बीच में जितना भी अमाउंट ऑफ हीट है अब उसका इस्तेमाल कर रहा है फूड को कुक करने के लिए। तो ऑटोमेटिकली क्या हो रहा है, अब इसको ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट मिल रही है और इतनी इसी वजह से बहुत ईजी और बहुत जल्दी आपका खाना जो है वो पक जाता है, क्योंकि 120 के बाद वाली अब जो हीट होगी वो अब इस्तेमाल होगी उसके स्टेट को चेंज करने के लिए। इसलिए प्रेशर कुकर का इस्तेमाल किया जाता है। और कहा भी जाता है कि प्रेफरेबल है, गैस क्या होता है कि ना कम यूज होता है और खाना जल्दी भी पक जाता है, तो कहा जाता है प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करो।
क्लियर? दूसरी बात, एक बड़ा अच्छा एग्जांपल और भी है। हमने कितनी बार ये सुना है कि हिल्स या माउंटेन्स में जब हम कुकिंग करते हैं, मतलब एट हाई ऑल्टीट्यूड की बात हम करते हैं, तो जो खाना है ना उसको पकने में बहुत मुश्किल आती है। उसका रीजन क्या है? रीजन वही वाली बात ही है कि देखिए, जैसे आप एक हाई ऑल्टीट्यूड में जाते हो तो आपका जो BOILING पॉइंट है वो डिक्रीज होता है, क्योंकि वहां पर आपका प्रेशर डिक्रीज होता है। अभी बताया ना, प्रेशर डिक्रीज होने से BOILING पॉइंट भी आपका क्या होगा, डिक्रीज होगा। अब होता यह है कि जैसे देखो, अब इंस्टेड ऑफ, मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूं कि अब इनिशियली क्या देखा था हमने कि 20 से 100 डिग्री सेल्सियस तक आपका जो हीट है वो एब्जॉर्ब करके टेम्परेचर राइज हुआ, उसके बाद कांस्टेंट हो गया, ये देखा था ना। अच्छा, अब मान लेते हैं कि इंस्टेड ऑफ 100 डिग्री सेल्सियस अब 80 डिग्री सेल्सियस पे जाकर ही ये बॉईल होने लग गया। मतलब क्या कि अब यहां पर आकर, मतलब 80 डिग्री सेल्सियस हुआ, उसके बाद जाके आपका जो, अ, वाटर है वो वेपर में कन्वर्ट हो रहा है। अब आप खुद सोचो, जो पहले वो 20, मतलब 20 से 100, मतलब 80 डिग्री सेल्सियस के चेंज वाली हीट को जो वो इस्तेमाल कर रहा था, अब वो 20 से 80 के बीच वाली हीट का ही सिर्फ इस्तेमाल कर सकता है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अब जो अमाउंट ऑफ हीट उसको मिल रही थी 20 से 100 डिग्री सेल्सियस के बीच में, अब उसको कम अमाउंट ऑफ हीट मिल रही है क्योंकि वो 80 डिग्री सेल्सियस पे ही बॉईल होने लग गया। तो याद रखें कि जिस टाइम वो आपका स्टेट कन्वर्ट करता है ना, तो वो हीट का इस्तेमाल सिर्फ अपने स्टेट को चेंज करने के लिए करता है, वो बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करता आपके फूड को कुक करने के लिए। तो अब कम अमाउंट ऑफ हीट उसको मिल रही है as compare to previous one, इसलिए कुकिंग पर्पस के लिए वो थोड़ा सा डिफिकल्टी हो जाती है। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। तो चलिए अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट के बारे में। कहता है effect of impurity on the boiling point. देखिए सिंपल सी बात, आप मुझे बताओ, कभी-कभी ये आपने खुद ऑब्जर्व किया होगा कि कभी-कभी हम पास्तास को गर्म करते हैं या नूडल्स को गर्म करते हैं, तो उस टाइम हम कहते हैं कि हम ना पानी के अंदर थोड़ा सा नमक डाल दो, उससे क्या होगा, वो अच्छी तरह कुक हो जाएगा। अब उसका रीजन क्या है? नमक डालने का मतलब होता है यू आर एडिंग इम्प्योरिटी। अब होता क्या है मैं बताता हूं आपको। जैसे आप एक कॉमन सॉल्ट पानी के अंदर ऐड करते हो तो उसका जो BOILING पॉइंट है वो आपका 100 डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज कर जाता है। So please remember, with adding impurity boiling point always increases. अब क्या होता है कि अगर आपका BOILING पॉइंट बढ़ गया, अब मुझे शायद बताने की ज्यादा जरूरत नहीं है, जैसे कि मैंने आपको यहां बताया था कि अगर अब इसका BOILING पॉइंट बढ़ गया तो अब क्या मतलब हुआ, तो इस कंडीशन में अब इसको इनिशियल जो कंडीशंस थी उससे ज्यादा अमाउंट ऑफ हीट उसको मिलेगी, क्योंकि, अ, ज्यादा अमाउंट हीट मिलने के बाद जब वो मान लो 110 तक पहुंचता या 115 तक पहुंचता तब जाके स्टेट का चेंज होगा। तो ये सॉल्ट क्या कर रहा है, ये सॉल्ट पहली बात तो BOILING पॉइंट बढ़ा रहा है, जिसकी वजह से, अ, मेरे जितना भी कंटेंट होता है उसको ज्यादा अमाउंट ऑफ या सफिशिएंट हीट एनर्जी मिल जाती है, जिसकी वजह से वो इजियर एंड फास्टर जो आपका वो कुक हो जाता है। आई होप आप ये VAPORISATION और ये फैक्टर समझ में आ गए होंगे। ठीक है।